आईएनडीआईए गठबंधन में आखिर नेता कौन होगा, सबसे बड़ा नेता कौन होगा, ये तो अब तक किसी को नहीं पता चल पाया। लेकिन अब कहीं ना कहीं आईएनडीआईए गठबंधन में ही रार जो है वो साफ तौर पर दिखाई दे रही है और वो उस रार की वजह है वो तमाम बयानबाजियां जो लगातार कांग्रेस के नेताओं की तरफ से की जा रही है। बात कर रहे हैं हम adhir ranjan chowdhury की। adhir ranjan chowdhury जो लगातार mamata banerjee को अपने निशाने पर लेते रहते हैं, उनके खिलाफ बगावती तेवर अपनाते रहते हैं, उनकी तरफ से इस तरीके की बयानबाजियां की जाती हैं कि अब कांग्रेस भी जो है उनके तेवरों से परेशान हो गई है। दरअसल ये पूरा वाक्य सामने आया जिस वक्त mallikarjunkharge जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। mallikarjunkharge से जो है पत्रकार लगातार सवाल पूछ रहे थे, लेकिन इसी दौरान उनसे ये सवाल पूछा गया कि देखिए, जिस तरीके से आप ये कह रहे हैं कि mamata banerjee आईएनडीआईए गठबंधन का हिस्सा है, लेकिन adhir ranjan chowdhury जो बातें कहते हैं वो मेल नहीं खाती हैं। और साफ तौर पर mallikarjunkharge ने इस बात को क्लियर कर दिया है कि mamata banerjee आईएनडीआईए गठबंधन का हिस्सा है। लेकिन इसी पर जवाब mallikarjunkharge की तरफ से दिया गया। उन्होंने कहा कि देखिए वो फैसला करने वाले नहीं है, यानी कि adhir ranjan chowdhury फैसला करने वाले नहीं है, हम फैसला करने के लिए नहीं है, कांग्रेस फैसला करेगी या यहाँ पर आला कमान है और इसीलिए हम जो भी तय करेंगे वही सही होगा, हम जो भी तय करेंगे उसका पालन करना होगा और अगर कोई इसका पालन नहीं करता है तो वो बाहर भी जा सकता है। ये सख्त चेतावनी जो है mallikarjunkharge की तरफ से adhir ranjan chowdhury को दी गई। हालांकि इसके बाद भी जो है adhir ranjan chowdhury जो है कहीं रुकते हुए नजर नहीं आए। उसके बाद जब पत्रकारों ने उनसे सवाल पूछा कि देखिए आपको mallikarjunkharge ने सीधे तौर पर चेतावनी दे दी है कि आप जो है इस तरीके की बयानबाजियां mamata banerjee के बारे में मत कीजिए क्योंकि वो आईएनडीआईए गठबंधन का हिस्सा है और आप बार बार ये मत कहिए कि आखिर mamata banerjee जो है वो कभी भी इसका हिस्सा नहीं हो सकती है, ये आलाकमान तय करेगा। जब पत्रकारों ने सवाल पूछा तो भी adhir ranjan chowdhury ने क्या जवाब दिया सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। जवाब मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले याद रखिएगा news18 India के यूट्यूब चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है और ये वीडियो जरूर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं कि आखिर आप क्या सोचते हैं। अब सुनिए कि आखिर adhir ranjan chowdhury ने जो है क्या जवाब दिया। उन्होंने देखिए सीधे तौर पर यह कहा कि बंगाल में कांग्रेस को बर्बाद करने वाले किसी भी व्यक्ति के साथ सहानुभूति नहीं रख सकते। मैं पार्टी के एक सिपाही के रूप में इस लड़ाई को नहीं रोक सकता, यानी कि टीएमसी के खिलाफ मेरी लड़ाई एक वैचारिक लड़ाई है, ये कोई निजी लड़ाई नहीं है। बंगाल में हम पार्टी को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, बीजेपी और टीएमसी दोनों एक साथ है, वो बंगाल में एक दूसरे के साथ मिलकर राज्य में चुनाव को दो पार्टी वाला बनाना चाहते हैं। यानी कि वो सीधे तौर पर ये कह रहे हैं कि देखिए मेरी लड़ाई किसी पार्टी के खिलाफ नहीं है, मैं तो कांग्रेस को बचाने की कोशिश कर रहा हूं। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि अगर आईएनडीआईए गठबंधन की सरकार बनती है तो टीएमसी बाहर से समर्थन देगी। और इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि वो इंडिया गुट से अलग है, अब वो हमारे साथ मिलने की कोशिश करें क्योंकि उन्हें एहसास है कि हम राष्ट्रीय स्तर पर मजबूत हो रहे हैं। यानी कि आप ये समझिए कि कांग्रेस एक तरफ ये स्टैंड क्लियर कर चुके हैं कि mamata banerjee जो है वो आईएनडीआईए गठबंधन का हिस्सा है, लेकिन adhir ranjan chowdhury साफ तौर पर ये कह रहे हैं कि mamata banerjee जो है अब ये कोशिश करे, टीएमसी या कोशिश इसलिए कर रही है क्योंकि वो समझ चुकी है कि कांग्रेस कहीं ना कहीं आने वाले चुनावों में जीत दर्ज करने वाली है और वो राष्ट्रीय मुद्दों पर चुनाव लड़ रही है, ना कि स्थानीय मुद्दों पर। और यही वजह है कि mallikarjunkharge ने अब सीधे तौर पर adhir ranjan chowdhury को इस बात की चेतावनी दे दी है कि अब आप रुक जाइए।